वेरियेबल को थोड़ा सा कवर कर लिया था और ऑपरेटर्स थोड़ा सा देख रहे थे हम कि जी ऑपरेटर्स का क्या चक्कर है हमने कौन कौन से ऑपरेटर देख लिया थे हमने प्लस माइनस मल्टिप्लाई डिवाइड और मॉडिलस तक हमने देख लिया था ठीक है किसी का कोई question है तो वो मुझसे भी पूछ सकता है अधर्वाइस फिर हम आगे जो दो बचेवे operator है उसकी तरफ हम कि अनल और अंडिफाइन जो है तो वो भी डेटा टाईब ही यह लेकिन आप उसको फॉलसी वैल्यूस के तरपर एक इन इसके अंदर ना 7 फॉलसी वैल्यूस है अभी हम जब इफ ऐल्स पढ़ेंगे ना तो वह फॉलसी वैल्यूस का जिकर आएगा तो उसमें वो निए लेकि अच्छा हां सही कह रहे हो तुम जो जो नंबर है ना वो तो 64 bit का floating point है ना एक इसके अंदर big integer भी है वो इन्हों रिसेंटली एड किया है थीक है मगर वो मसला नहीं है यह आप जब basic data type समझ जाओगे ना तो big integer का को इतना वड़ा मसला नहीं है मैं आपर बता देता हूं असल में जो पुराना document होगा ना वो बेग इंट उसके अंदर नहीं होगा और जो नया वाला document होगा ना उसमें बेग इंटीजर होगा यह मगर जो basic query data types है ना यह अगर समझ आ जाएगी तो बाकिये का कोई इतना issue नहीं है वो आपको खुदी automatically आप यहां देखोगे ना आपको समझ आ जाएगा अब देखो यह line पड़ो description सब लोग पड़ो इसको हुआत अच्छा आप इन्होंने देखो क्या बात बताईए यहां पर कि बाई बिग इंटिजर को अगर आपने बनाना होता है न तो आप कहते हैं कि लेट वैरीबल का नाम और सामने इक्वल्स टू आप नमबर लिखते हैं इसने का नमबर आप डायरेक्ट नहीं लिखो गया आप ब अगर आपने बिग इंटिजर कॉल नहीं करना तो आप जो भी नमबर लिखो को उसके आखर में लिखके भी आप इसको डोनेट कर सकते हैं अच्छा आप यह डिफ्रेंटिस यहां पर बता रहें कि वह डिफ्रेंस क्या हैं कि अग बिग इंटिजर वायल्यू कैन नाट बी with a normal number value in operator, they must be treated, पता नहीं क्या मुश्किल सा वर्ट लिखा है उने, to the same type, कह रहा है कि जो बिग इंटिजर होगा, वो बिग इंटिजर के साथ ही plus minus होगा, वो एक normal number के साथ plus minus नहीं हो सकता है, ठीक है जी, तो वो कह रहा है कि be careful, अच्छा, however, as the precision of big int value may be lost when it is, जो भी इसका word है, इसका मतलब यह है कि किसी और number type के variable और big int value के टाइप के variable को आपस मेर प्लस माइनस करेंगे न, तो क्या होगा, कि उसकी precision वो लूज कर जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पे कुछ नोने experiments बताया है, अब यह इतनी सी बात है, यहाँ पे खतम होगया, यह सारे operators पर लग जाते हैं, यह वो ही operator हैं, जो सारे normal number पर लगते हैं, अच्छा, अब यहाँ पे इसने जो है न, यह maximum safe integer बताया है, तो यह इन्होंने कह दिया कि यार, अच्छा, इसका maximum इसने बताया नहीं है, बस यहाँ पे यह proof किया है, इसने, कि जो maximum safe integer है न, उसके आगे भी यह चला जाता है, लेकिन कितना आगे जाता है, वो नहीं बताया, यानि जो बड़ा number है, क्योंकि जाहर है, 64 bit का जो floating point number है, उसकी एक limit है, solar digit तक की something की वो limit है, और वो limit आपको कैसे मिलती है, यह बात आप लिखते हैं, number.max safe integer, तो इससे आपको बात मिल जाती है, यह global value ह इसको, तो यह ऐसे constant रहती है, यह आपको मिल जाती है, यह maximum है, तो इसमें इसने क्या किया, plus किया 1, तो भी यह चल गया, प्लस किया 2, तो भी चल गया, ठीक है, उसको multiply किया 2 से, तो भी चल गया, ठीक है, तो यह सही काम कर लो है, लेकिन इसने यह नहीं जिकर किया, कि जो नॉर्मल वाला नंबर ना 64-bit वाला उस से ज्यादा ही बड़ा नंबर स्टोर कर पाता हो गाई लेकिन यहां पर कहीं इन्होंने यह बात जिकर अच्छा यह आ गया ना और अच्छा नां पर ना करने लिए वाली वेल्यू इस इस ग्रेटर देन टू की पावर 53 टू कितना होतारि है यानि मेरे खैल है के टू की पावर 53 का मतलब होगा कि टू multiply बैटू multiply बैटू करके 53 टाइमज जब होगा तो इसमें कितने कितने डिजेट हो जाएंगे यह टू पावर का निशान क्या होता है कैसे आता है टू की पावर 53 कैसे कैलकुलेट होती है बई पता है किसी को यह एक्स वाला लगाँ यह वाला या यह वाला एक्स वाई और अब मैं यह पे लिखो 53 और यह एक्स वाला यह वाला यह वाला यह यह पनरा जीरो पनरा जीरो तो वाई सोलर डिजिट ही है यह तो सोलर डिजिट ही है यह भी वेल तो अब आपने देगा कि नंबर में और इसमें कुछ जादा डिफरेंस नहीं है बद छोटी-छोटी इसने तमीदी गुफ्तुओं की है और फिर उसने बोला कि भाई अच्छा यह तो लिमिट नहीं बता रहा है यह कह रहा है इससे बढ़ा हो जब तो यह तो maximum safe integer solar digit कह रहा है इससे बढ़ा हो जब ही यूज करें तो इससे छोटे में इसको यूज करने की जरूत नहीं है अब यहाँ पर maximum इसके लिमिट कहीं पर नहीं बताईए इन्हों नहीं अब इसको प्लस माइनस करने के ना यह पूरे इंस्ट्रक्शन्स हैं पूरी इसको किस तरह से करना है और किस तरह से इसमें नहीं करना है हम अलग से अगर गूगल करें इसकी कोई लिमिट नहीं है अपर लिमिट नहीं है इसकी तो मॉस प्रॉबली यह क्या करता है उसको एज़ा स्ट्रिंग उसको ट्रीट करता है जो नंबर्स है ना उसको एज़ा इसकी कोई लिमिट नहीं है एक और यहां पर बात इन्होंने पूछी है आई अच्छे खासे बड़े नंबर तक ये जा रहा है भई इतना बड़ा नंबर जो है ये इतना बड़ा नंबर लिखा हुए आपके सामने कि शायद इतने बड़े नंबर तक कभी भी आपका सॉफ्ट्वेर तो नहीं पहुचेगा क्योंकि हमारे पास जो नंबर नंबर तो वैसे बहुत आगे तक है गूगल आपको पता है जब सौ जिरो लग जाते है न तो वो गूगल नंबर होता है यह शायद सौ जीरो तो सौ डिजिट है यह शायद चालिस-पचास तो है तो नहीं नहीं उनकी तादाज जो है न वो शायद जाती है मेरे खाले तीस-चालिस-जीरो होते है उसके अंदर तो बहुत बड़ा नंबर ही है जो लिखाव है आपके सामने तो इतना बड़ा नंबर तो सौफ्ट्ट्वेर में मेरा नहीं ख्याल कि जाएगा अंटिल और अनलस के कोई बहुत ही साइंटिफिक किसम का सौफ्ट्वेर हो या जैसे जो बैंक्स वगरा होते हैं जो ट्रांजेक्शन होती है तो ट्रांजेक्शन कितने की होगी जासतर ट्रिलियन तक जाएगी वो ट्रिलियन से उपर गी तो नहीं होगी ट्रांजेक्शन इस से कम कमी होगी, तो ट्रिलिन में कितने जीरो होते हैं? मरे खona कोई, पंधराँ जीरो होते हैं शायदे, ठीक है? इसी तरह चौदाँ, वाराँ, एल्फ, तेरा पंधरा इस तरह होते हैं, ट्रिलिन में तो और जो ज्यादातर ट्रांजिक्शन होती है वो लाखों में होती है ठीक है करोणों वाली ट्रांजिक्शन भी बहुत कम होती है बहुत ही कम होती है शायद एक परसंट होगी उसकी जादा तो ज्यादतर जो लाखों में होती है कि जी दस लाग पचास लाग नवे लाग इस होते रहेंगे javascript में हर programming language में in future data types add होती रहती है ठीक है अच्छा और sometime वो programming language के level पे add होती है sometime वो library level पे add होती है जैसे python के अंदर अगर हम python की बात करें उसमें क्या होता है हम python पढ़ेंगे नहीं इस course में मैं ऐसी ही आपको as a example बता रहा हूं तो उसमें पाइंडास करके लाइबरी और एक नम पाय करके तो उसमें कुछ ऐसे data types है जो python में exist नहीं करते हैं वो सिर्फ उसमें करते हैं तो वो चल रहा है ठीक है इसी तरह एक टैंसर फ्लो करके लाइबरी है उसमें एक चीज होती है उसको हम कहते है उसका में नाम बूली है उसको टैंसर ही कहते हैं ठीक है टैंसर भी कहते हैं एक और भी नाम होता है तो वो क्या होता है तो आप लाइब्रेरी लेवल पे एक वैरीवल बना दें उसका, ठीक है, जिन लोगों ने यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर अलगॉर्थम पढ़ा है, उनको पता है कि डेटा डाइब कैसे बनती है, कितने लोग यहाँ पे हैं जिन्होंने डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा है, एक दो, तो डेटा स्ट्रक्चर अलगॉर्थम होता है, एक सब्जेक्ट होता है, यह उनवस्टी में पढ़ाना तो चाहिए, मुझे नहीं पता है आप आजकल पढ़ा रहे हैं चोड़ दिया हैं उसमें वो असल में आपको एक कहानी है समझाते हैं कि जो इस्ट्रिंग है यह पीछे हँके हो क्या रहे हैं कि न कुछी कोडिंग हो वह अया जो अ हेरे हैं उसका जो इस्ट्रक्चर वो बनावा कैसे है उसमें जब हम पुष या पॉपको टर था तो अंदर क्या होता है किस तरह से इसमा वो चीजों को रिमूव करता है यह ए एक स्ट्रचस अल अल अब पढ़ देना यूट्यूब पर जाके देख लेना कोई इतना बड़ा मसला नहीं है तो चार-पांच उसकी डेटाटाइब है जो इस्ट्रिंग एरे जो हम यह पांच डेटाटाइब पढ़ रहे ना इसी का डेटा स्ट्रक्चर आप पढ़ोगे तो अब आस मसला हलोगे आपक स्ट्रिंग और अब्जक्त तो किसी भी प्रोग्रामिंग लेंग्वेज में सेम नहीं है आए attended डो अब जावासि के अंदर के जो डेटाटाइब चेक करते हैं तो कभी जो अब्जक्त बताता है। आए उसे जावासिक्त के अंदर पइस पाइफल हम स्ट्रिंग को आब्जक्त तो कभी भी नी नीग पता हैं क्यों बताएं तो जिर वो पाइफन वा अब्जेक्ट वो डिश्टरी कहते हैं यह लिए डिक्शनरी एक अलग चीज है, डिक्शनरी में तो अब्जेक्ट चलो बता रहा तो असल में है यह अब्जेक्ट हो, लेकिन इस्ट्रिंग जो है वो तो इम्म्यूटेबल डेटाइप होती है, वो तो कि अब्जेक्ट का अपस में दूर दूर तक कोई तालुक नहीं है, ठीक है और किसी का कोई क्वेश्टन है? वन्ड़ूस पहले 10 थीफ लेवन हो गई है, तो क्या हम यह कह सकते हैं कि विंडोस का वरजन फिक्स नहीं है, तो चीजन तो नहीं एड होगी ना, वोक्त के साथ साथ बहुत सारी चीजन जो पहले नहीं होती बाग में आ जाती है, तो वह यह वाले वेरिगल्स नीतक्ञता ये कही नहीं जा रहे है रिमुव भी होते हैं इसा नहीं कि रिमूव नहीं होते हैं लेकिन एक-बूलारारा कि सूदा icon Doctor उपकल तो आप साल बाद वारियबल इसमें इंटारली दूसरे हाज़ें यह बिल्कुल ही खतम होजें ठीक है ऐसा हुआ है इन पास्ट कि जह नब वारियबल कुछ खास तरह के वारियबल तो उनको खतम कर दिया गया उनको अब नहीं बनाते हैं ठीक है मिसाल के दूर पर जो मैंने ऐरी लैंगwoag सिखी थी वह सी लैंगwwich थी उसमें ऻो थी इस ट्रuct कर गएं तो इस ट्रक्ट जो था हुआ उसको खतम करके अप उसकी जगह क्लास लेकर आ गई ठीक है में एको और में जहांब एक्जाय बिल्टे के वह एड्ड कि हाना ने लेकर रिगने म connect के वह अग्सान जो javascript को object itself है वो programming languages में इस तरह की object exist नहीं करते थे लेगिन javascript में introduced किया अब वो popular है अब वो interchange language के तोर पे उसको बड़ा अच्छा use किया जाता है यह जितने भी server है वो सब json में बात कर रहे होता है तो वो भी itself को data type थी नहीं यहनी data structure के अंदर वो data type नहीं किया इननी भी programming languages है वो structure तो same follow करती है data structure तो उस data structure में यह वाला object नहीं था पहले तो यह इन्होंने अब add किया अच्छा जी अब हम ज़रा अगला जो हमारा है न जो operator जो हमारा कौन सा operator है हमारे पास अब यह plus plus और minus minus का operator है इसको ज़रा हम देख लेते हैं कि यह क्या चीज है तो मैंने एक नया folder बना दिया es6 operators और operators में आकर अच्छा यहां पर कितने लोग ऐसे हैं जिनको javascript पहले से ही आती है और अच्छे से आती है एक दो तीन चार पांच छे साथ और अच्छा जी साथ लोग ऐसे हैं जनको javascript अच्छे से आती है तो क्यूंके यार मैं इसलिए पूछ रहा हूं ताकि अच्छा यार कुछ लोग ऐसे हैं जनको javascript आती है तो अभी पता चल जाएगा कितनी आती है अच्छा तो मैंने कहा कि आप अच्छा वाईबल का कोई भी दूसरा नाम रख सकते हैं और यहां को नाम किया है मिसाल के दोर पर अगर अपने यूजर से एज उन्पुट लिए तो आप इसको लिखेंगे यूजर एज लिखेंगे आप ऐसे टाकिए देखने वाले को पता चले कि यह क्या लिखा आपको खुद को भी पता चले ठीक है तो एक software developer था उसने एक variable बनाया कोई secret किसम का काम कर रहा होगा और शायद हो तो उसने बोला कि भाई जो मैंने variable बनाया था ना वो मैंने क्यों बनाया था वो सिर्फ मुझे पता था और मेरे रब को पता था अच्छा फिर दो तीन महीने बाद जब मैंने वही code खोला दोबारा तो सिर्फ मेरे रब को ही पता था कि वो मैंने क्यों बनाया था तो इस चीज़ को इसको मैंने करना है 6, तो मैं कैसे करूंगा, user age equals to user age plus 1, ऐसे करूंगा मैं, अच्छा, अब इससे होगा क्या, देखो, यह java script की जो statement लिखी हुए, इसको यह कहां से पढ़ना शुरू करेगा, इसको यह left side से पढ़ना शुरू करेगा, ओ sorry, right side से, यह right side है, तो right side से पढ़ना शुरू करेगा, तो पहले इस वाले part को यह execute करेगा, इस वाले part को execute करेगा, तो क्या होगा, user age जो है, यह अपनी current value return करेगा, return करने का मतलब होता है, खुझ हट जएगा यहां से, और अपनी जगए एक value छोड़ जाएगा, ठीक है, तो user age की current value जो है, वो 5 है, तो यह 5 आ ज चला जाएगा, ठीक है, और नतीज़ेता न, अगर इस variable को मैं line number 20 में यहाँ पर console करूँगा, तो मेरे पास 6 print होगा, ठीक है, तो line number 20 में मैं इसको console.log लिखता हूँ, और user age, और user age मैंने, ठीक है, तो यहाँ पर 6 print हो जाना चाहिए, अच्छा, यह बात सब को समझाईगी, कि यह कैसे हो रहा है, अच्छा, इसको हम चला के देख लिए, ठीक है, यहाँ पर age मैं, 6 मेरे पास print हो गया, अच्छा, अब इसको करने का न, एक तरीका और भी है, जिसके लिए एक अलग operator, और ने वतारूँगा, प्लस प्लस और माइनस माइनस, तो इन्होंने का यार, यह वाला काम आप जो कर रहे हो, इसकी जगह आप क्या कर सकते हो, जस्ट आप ऐसे आओगे, और यहाँ पर प्लस प्लस लिए, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, age में 1 प्लस हो जाएगा, ठीक है, अगेन मैं इस code को जब चला कर देखूंगा, तो मुझे 6 ही मिलेगा, रीफ्रेश किया मैंने, तो अगेन मुझे 6 मिल रहा है, ठीक है, दोनों का रेजल्ट जो है, वो क्या है, अच्छा, इसी तरीके से, माइनस माइनस भी है, माइनस माइनस करूंगा, तो क्या होगा, जो प्लस करता था 1, उसकी जगा, वन माइनस करना शुरू कर देगा, रीफ्रेश करता हो, तो आप देखो, वो 5 की जगा 4 कर दिया उसमें, ठीक है, पहले 5 था, अब 4 होगा, अच्छा, इसी तरीके से, पहले भी प्लस प्लस लगा सकते हैं, ठीक है, आगे भी प्लस लगा सकते हैं, दो दफा और पहल फ़ले भी दो दवा फ्लस लगा सकते हैं ठिक है इसका भी behavior जो होगा, same होगा इसका behavior भी क्या होगा कि वो एक number plus कर देगा six हो गाएगा अच्छा इसी तरीके से minus minus भी पहले भी लगा सकते हैं ठीक है इसका behavior भी क्या होगा यह one minus कर देगा one minus हो गया ठीक है अच्छा जो मैं इसको पहले plus plus लगा रहा हूं यह पहले minus minus लगा रहा हूं इसका नाम क्या है प्री इंक्रीमेंट इसका नाम है प्री इंक्रीमेंट सही है और जो मैं पहले minus minus लगा रहा हूं इसका नाम है प्री डिक्रीमेंट सही है और जो मैं बाद में minus minus लगा रहा हूं इसका नाम है post decrement साही है और जो मैं बाद में यहाँ पे plus plus लगा रहा हूं इसका नाम है post increment ठीक है तो post increment post decrement pre increment और pre decrement ये चार अब मैंने आपको operator यहाँ पे बता दिये अच्छा कौन मुझे ये बताएगा आप में से ठीक है ये दोनों इंक्रीमेंट अलग कर दिये मैंने दोनों डिक्रीमेंट मैंने अलग कर दिये अच्छा कौन मुझे आप में से बताएगा कि ये पोस्ट इंक्रीमेंट और प्री इंक्रीमेंट में क्या फरक है करेंगे इन के बाद भगा पहले मतलग मतलग करेंगे तो यह अच्छा अच्छा तो मतलब गर मैं अगर मैं इसको इसको open कर देता हूँ, post increment को मैं open कर देता हूँ तो यहाँ पे तो जब मैं इसको console करता हूँ तो increment हो चुका होता है बात में, कैसे इसको मैं prove करूँगा यह बात मही हो रहा है इसके आगे कोई value होगी तो फिर कर देखो यह बात तो समझ आ गई कि भाई जो अगर plus plus post increment है तो बाद में increment करेगा और pre increment है तो पहले increment करेगा, यह तो नाम से भी जाहर है अब इसको मैं कैसे verify करूँगा कि यह वाकि यह हो रहा है, ऐसा ही हो रहा है अच्छा क्या करूँ, console कर दूँ अच्छा देखो इसको हम जो प्रॉपर बोलेंगे न वो कैसे बोलेंगे हम के अभी मैंने उपर वाले सारे operator बंद कर दी है, ठीक है तो अभी यह जिस console में जो है वो ही है इसको हम ऐसे बोलेंगे कि अगर मैं बाद में प्लस प्लस लगाता हूँ, तो यह क्या करेगा पहले return करेगा, बाद में increment करेगा, ठीक है, अच्छा, return करने का मतलब क्या होता है कि यह यहां से खुद यहां से गाइब हो जाएगा और उसकी जगा पे एक value आ जाएगी यहां पर उपर मैंने originally इसको 5 value assign की दी, तो इस जगा पर क्या आजाएगा, यहां पर 5 आजाएगा, अच्छा, लेकिन 5 आने के बाद, उसके 5 return करने के फोरण बाद, वो उसमें increment भी कर देगा, ठीक है, अच्छा, इसको proof करने के लिए मैं इसको 2 दफ़ा console करूँगा, ठीक आगे देखते हैं, पहले 5 आया, फिर 6 आया, अगर मैं इसको plus plus को पहले लगाऊंगा, यानि के pre increment, तो क्या होगा, यह पहले increment करेगा, उसके बाद return करेगा, इसका मतलब क्या होगा, कि यहीं पर यह 6 return करेगा, ठीक है, return करने का मतलब होता है, यह खुद हट जाएगा यहां return बाद में करेगा, ठीक है, तो यहां पर भी 6 आयागा, इसके नीचे भी 6 आयागा, आगे देखते हैं, रिफ्रेश किया हमें इसको, तो दोनों में 6 आया, ठीक है, यह पता चल गया हमें, plus plus और, अच्छा, minus minus के साथ भी same phenomenon है, कि अगर मैं पहले minus के साथ भी same phenomenon है, कि अगर यह पहले minus करेगा, उसके बाद return करेगा, क्योंकि इसका नाम है pre decrement, पहले decrement करेगा, उसके बाद return करेगा, ठीक है, रिफ्रेश किया हमें, दोनों में 4 आ रहा है, अगर मैं इसको post decrement लगाऊंगा, तो यहां पर इस जगे पर यह return पहले कर देगा, decrement बाद में करेगा, तो 5 और 4 हो गया, अच्छा कुछ लोग इसको शायद इस तरह consider करते हैं, कि यार यह ना इस पूरी line के खतम होने का weight करेगा, कुछ लोग शायद इस तरह समझते हैं, कि इस line में यह decrement नहीं करेगा, यह अगली line के आने का weight करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, यह सिर्फ इतने part के उ दूसरा code होगा, तो उसका weight नहीं करेगा, उसके खतम होने का, वो अपना काम अपने time पे गरेगा, ठीक है, जस्ट क्या करेगा, जब इस जगह पे पहुंचेगी ना, मेरी जो execution है, तो वो इस जगह पे पहुंचने में जाहर है, value return करनी है, उसको कोई ना कोई, जैसे हमने यहां पे देखा था, हमने यहां पे देखा था, इस वाले line में, कि यूजर age equals to user age plus one, तो जब यहां पे execution पहुंचती है, तो इसको plus करने के लिए value चाहिए, तो user age की जगह पे value चाहिए, तो user age कुछ ना कुछ return करेगा, value तो वो होगी, तो जब इस point पे पहुंचेगा, जह पे उससे programming language demand करेगी कि तुमारे पाग क्या है, दो इदर, अभी होगा, इदर plus minus होगा, तो उस जगह पे यह क्या करेगा, पहले return कर देगा, और return करने के फॉरण बाद उसको plus मार देगा, अच्छा, इसको अब कैसे verify करेंगे, इसको verify करने के लिए हम लिख देता है, यहां ठीक है, और मैंने काया कि जी, result equals a plus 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 b plus plus, आवाई, कौन बदायागा कि इसका result, result को जब मैं यहां console कराता हूँ, अगली line में, तो क्या आएगा मेरे पास, हाँ बढ़ी, 20, एक दोस्त कहरेंगे, जिए 20 आएगा यहां पर, 20 आएगा, एक दोस्त कहरें, 22 आएगा, अच्छा यह एक दोस्त कहरें, 22 आएगा, जिन लोगों को java strip आती है, वो 22 कह रहे है, एक 24 भी आगया, कौन से, किसने कह 24, आपने कह, अच्छा यह कोई सही गलत नहीं है, क्योंकि भाई आपको आती है, चलो ठीक है, लेकिन अगर सभी आता होता, तो यहां क्यों आता है, तो यह जो मैं सवाल आपसे कूछ रहा हूं, इसमें जो आप जवाब दे रहे हैं, इसमें सही गलत नहीं है, क्योंकि आपको जो लगता है, यह यह आपना ओपीनियन दें, इससे बैनिफिट किया होता है, क्लास जरह टूवे हो जाती है एक तो थोड़ी सी रहा इंट्रक्टिव हो जाती है, और दूसरा ही कि थोड़ी ब्रेंस्ट्रोमिंग भी हो जाती है, आपका तरफ पता चल जाता है कि यह आप कितने पानी में हैं, तो मगर इसमें ऐसा नहीं है कि अगर गलत जवाब देंगे तो आप कोई इसमें आपके लिए शर्मिंदगी की कोई बात नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ पर बैठा हो बताने के लिए तो मेरा काम है आपको बताने, तो नो प्रॉब्लम, हाँ वाई, कैल्कुलेट कर लिया सब लोगों ने, अच्छा इसको चला के देख लोगे तो रजल तो पता चल जाएगा वैसे भी, लेकिन वह असल जो हाल है कि वह कैसे कैल्कुलेट किया आपने, तो अब आप में से कोई भी एक बंदा ख़ड़ा होके यह बताए, पहले तो वह अपना वरजन बताया, अंसर का कि 20, 24 जो भी, और वह बताया कि वह उसने कैल्कुलेट कैसे किया, कौन बताना चाहिएगा, जी बताएं, अच्छा आपके ख्याल में 20 जो कैसे आपने कैल्कुलेट किया, बताते जाए अब, अच्छा पहले तो उस पूरे स्टेटमेंट को यह इधर से पढ़ना शुरू करेगा, यह इधर से पढ़ना शुरू करेगा, इस साइट से पढ़ना शुरू करेगा, अच्छा यह पूरे स्टेटमेंट को यह इधर से पढ़ेगा, लेकिन इतने पार्ट को यह किदर से पढ़ेगा, राइट साइट से पढ़ेगा, चले अभी वह बताता हूं असल क्या है, लेकिन पहले इनका प्रोफ प्रोसेस देख लेते हैं, इनका थोट प्रोसेस देख लेते हैं, तो अब सबसे पहले ये, यहां पर 6 यहां पर 6 आजाएगा, और उसके लावा भी 6, वो 5 हो जाएगी, और यहां पर 5 ही रहेगी, चलो 4 लिख देता हैं, और यह वाली कितनी हो जाएगी, यहां गडबड कर दी हैं आपने, अच्छा यह कितनी होगी, 6 रहेगी, 6 रहेगी, अच्छा, और यह 6 और 5 ही 11, यह वाली 5 है, यह 5 है, अच्छा, तो 5 और 4 नौ, और 6 और 5 ही 11, तो पूरे 20 हो गई है, अच्छा, लेगिन यह आंसर गलत है, अच्छा, आप बैठे, बैठे, अच्छा, इसको ना समझने के लिए एक चीज और, अभी यह आपर आइडिया हो गया, कि क्या चीज बताने की जरूत है, यह मुझे पता चल गया, देखें, यह पूरे स्टेटमेंट को तो यह इस तरफ से पढ़ेगा, लेकिन इस तरफ से इसको हम कहते हैं, ओपरेटर प्रेसिडेंस, ठीक है, साथ में जावा सिर्फ बे लगा देता हूं, अच्छा जी तो यह एक डॉक्यमेंट में ने खोला है, एम डीन का, इसमें एक टेबल बनी भी है, कहां चली गई वो टेबल, हाँ, इसमें न, देखो क्या-क्या, तीन बा तो हर ऑपरेटर की क्या प्रेसिडेंस है, वो बात लिखी विए, अच्छा, और फिर उसकी एस्सीयेटिविटी लिखी विए, अच्छा, हमने एक चीज ऑपरेटर के टाइम पे एक चीज हमने डिसकस नहीं की दी, कि जी अगर प्लस माइनस, जैसे इस तरह जे मैंने तो यह उसको कैसे हैंडल करता है, उसमें बार्ट मास का रूल लगाता है, ठीक है, अच्छा, बार्ट मास में क्या होता है जी, जिन लोगों को नहीं पता है, उनको बता रहा हूँ कि बार्ट मास में सबसे पहले ब्रैकेट और होता है, कि जी जो ब्रैकेट के अंदर चीज अधियर सब्स्ट्रेक्शने लास्ट में होता है तो एडिशन सब्ट्रेक्शन लास्ट वाला ऐस जो हो गया अच्छा मगर आब वो तो चकर यह कि इसमें तो सिर्फ यह चार ऑपरेटर का जिकर एप ऑपरेटर तो चार के इलावा भी बहुत सारे हैं जैसा कि जावा तो बेसिक अर्थमेटिक जो आप स्कूल में पढ़ते हैं प्राइमरी स्कूल में उसमें तो बॉर्ड मास चल जाता है लेकिन यहां पर बॉर्ड मास से हमें बढ़के कुछ चीज चाहिए इसमें तो चलो एगी एडिशन है तो फर्क नी पढ़ता अच्छा तो इसमें जावा मास में होती है न वो ही है ठीक है बॉर्ड मास के अंदर जो चार ऑपरेटर होता है उनकी प्रिसेडंस सेम है लेकिन उसके इलावा बहुत सारी और भी है इसमें वो देख लेते हैं अच्छा तो क्या चक्कर है बाई चकर यह है कि जिसकी प्रिसेडंस सबसे ज्यादा होगी उसको पहले एक्जिक्यूट किया जाएगा सही है जिसकी प्रिसेडंस ज्यादा होगी उसको पहले एक्जिक्यूट किया जाएगा अच्छा तो 18, 17, 16, 15 सही है यह सारी जिसकी प्रिसेडंस सबसे कम है उसको सबसे आखर में करेंगे तो हम आगे देखते हैं कि सबसे कम प्र इसकी प्रिसिडेंस सबसे कम है, इतना यह जो पार्ट है, यह असाइमेंट ऑपरेटर है, ठीक है, तो इस ऑपरेटर को सबसे लास्ट में एक्जिक्यूट किया जाएगो, अच्छा इसकी जो एसुसी एटिविटी है, वो क्या है, राइट टू लेफ्ट, यह एसुसी किया जाएगा, अच्छा हम जरा असान में आजाते हैं, प्लस में आजाते हैं, प्लस में आके जरा हम देख लेते हैं, यह प्लस का क्या चक्कर है, अब यह एडिशन जो है न, यह आगे एडिशन का उपरेटर, इसका जो प्रिसिडेंस है वो 11 है, ठीक है, तो अगर एक्व तो addition और subtraction की दोनों की जो precedence है वो 11 है इसका मतलब है कि addition और subtraction one go में किया जाएगा javascript के अंदर javascript addition और subtraction को one go में करता है ठीक है one go में उसको करता है इसकी जो associativity है वो right to left है oh sorry left to right है अच्छा तो इसका मतलब यह हुआ कि क्यूंके addition और subtraction जो है यह binary operator है क्या होते हैं यह binary operator कौन बताएगा binary operator क्या होते हैं किसी को पता है 0 और 1 तो binary numbers होते हैं binary operator नहीं होते है binary operator हम उस तरह के operator को कहते हैं जिसको चलने के लिए दो operand चाहिए होते हैं एक operand से वो काम उसका नहीं होता है ठीक है अच्छा आप बोलेंगे एर कि plus को भी 2 चाहिए होता है यह 2 plus 2 होगा ना सिर्फ 2 तो नहीं होगा यह 2 plus 5 होगा तो 7 result आएगा तो 2 operand चाहिए होते हैं दर्मियान में operator होता है एक left hand side operand होता है एक right hand side operand होता है सही है तो यह इस तरह से होता है तो आप बोलेंगे कि यह कौन सा ऐसा भी कोई operator है जिसको एक operand चाहिए होता है तो जी हा मौझूद है वह हम देखेंगे अभी लेकिन वह तो जो conventional arithmetic है उसमें नहीं होता है यह शोर होड़ा है उपर पता नहीं है खैर तो जो conventional है ना जो चार प्लस माइनस multiply divide वगारा है इसमें तो मेरे खैले binary ही होते हैं सारे operator javascript में कुछ operator होते हैं वो unary operator होता है unary operator वो होते हैं जिनको एक operand चाहिए होता है एक से ज्यादा operand उनको नहीं चाहिए होता अच्छा कौन सा है वो operator अभी हमने पड़ा है प्लस प्लस और माइनस माइनस तो एक operand में उसका काम हो जाता है उसको हम कहते हैं unary operator है ठीक हो गया अच्छा तो वेल अब यह binary operator है तो इसको दो तरफ operand चाहिए तो यह left side पे एक operand होगा दर्मियान में operator हो यह दर्मियान में यह खुद होगा प्लस का sign और right hand side पे एक operand होगा ठीक है अच्छा तो क्या होगा यह 2 plus 5 होगा यह 5 plus 2 नहीं होगा अब यह वैसे तो सुनने में बड़ी असान सी बात लग रही है कि यार 5 plus 2 करूं तो भी result वही आता है 2 plus 5 करूं तो भी result वही आता है लेकिन जावा script इसको इस तरह से करता है यह हमें बात पते चल गए अच्छा प्लस में तो चलो सही आएगा लेकिन divide में बात फर्क हो जाएगी ठीक है अब हम ज़रा divide पे जाएंगे न यह देखेंगे divide आगया तो multiplication और division और reminder इनकी जो precedence वो बार आए यानि कि addition से ज्यादा precedence है इसकी addition बात में होगा यह पहले होंगे अगर यह मौजूद है तो अगर तो यह equation में मौजूद नहीं है तो बात खतम हो गई तो यह हो गई बात अच्छा तो division के अंदर अगर लिखाव है न के 5 divide और 2 तो यह 5 divide by 2 होगा 2 divide by 5 नहीं होगा इन दोनों का result फर्क है ना 5 divide by 2 और 2 divide by 5 का result फर्क है ना दोनों का अगर मैं 2 divide by 5 करता हूँ तो कुछ points में answer आएगा लेकिन 5 divide by 2 करूँगा तो 2.5 आजाएगा तो answer फर्क हो जाएगा तो यह जो associativity है ना यह आपको खास खयाल रखना है इसका अच्छा तो हम यह दरह देख रहे थे addition हमारे पास तो स्रिप addition है तो addition को यह करेगा left to right सही है य और यह जो assignment operator है क्योंके देखो सबसे कम precedence इसकी है ना तो इसको तो बाद में देखेगा last में तो पहले तो इतने part को हम देख लेगा है अच्छा तो इतने part का जो इसमें क्योंके सिर्फ plus के operator है तो यह left to right है तो इसका मतलब है यह शुरू करेगा यहां से कहानी यहां से ज यहां पर आजाएगा a में 5 है ना तो 5 ही रहेगा लेकिन a में originally यह 6 कर देगा increment मार दिया इसने उदर ठीक है यहां पर लेकिन return value जो आएगी वो 5 आएगी अच्छा अब 5 में आगे plus plus अब यहां पर b plus plus यह भी post है तो यहां पर भी क्या होगा जो b में original value थी 4 वो ही return होगी लेकिन यहां पर क्या हो जाएगा originally उस value की जो value है variable की उसको increment कर देगा अच्छा अब यहां पर क्या हो गया pre increment है तो b में जो value मौझूद है उसको पहले increment करेगा फिर return करेगा तो क्या है return value सब लोग sure है कि 6 आई क्योंकि यहां पर 5 हो चुका है ठीक है तो यहां पर 6 आएगी अच्छा और यहां पर क्या होगा पहले increment है ठीक है पहले increment है और उसके बाद return करेगा तो a में इस वक्त मौझूद है 6 तो यहां पर 7 आ जाएगा ठीक है अच्छा इन दोनों को करते वे भी यहां पर यह मजीद प्लस करेगा यह नि मिसाल के दोर पर इसको 7 कर देगा और इसको 6 कर देगा क्योंकि यहां पर भी तो प्लस हुआ है ना original values में भी तो प्लस हुआ है ठीक है तो यह हो गया अब क्या हुआ यह पांच चार नौ और 6 कितना हुआ total है जो भी हुआ है यह तो 7 और 6 तेरा हुआ है 13 और 4 तेरा हुआ है 17 और 5 बाइस हुआ है तो 22 इसका answer आना चाहिए ठीक है तो हम इसको दर एक्जेक्यूट करके देख लेते हैं कि इसका answer 22 आता है या नहीं आता है ठीक answer इसका 22 आ गया ठीक है तो हमें समझ आ गये कि answer 22 कैसे आया इसका अच्छा अब operator की precedence के अंदर जो है न सही है assignment operator जो है इसकी जो associativity यो right to left है यानि assignment operator यह जो लगाव है इसकी जो execution होगी न वो पहले इधर वाले की होगी और उसके बाद इधर वाले की होगी यानि के plus का जो operator तो उसमें क्या होता था पहले यह होता था फिर यह होता था left to right लेकिन assignment operator में उल्टा है पहले यह पूरा होगा यानि इस assignment operator की पूरी right side पहले होगी उसके बाद left side होगी तो जब यह वाला पूरा complete हो जाएगा यहां तक यह पूरा यहां तक जब complete हो जाएगा तो यह इस पूरे की execution में 22 result आया तो जब यह single value बन जाएगा तो यह result के अंदर इसको assign कर दियागा यह उठा के उस तरफ कर दिया जाएगा ठीक assignment operator की क्योंके precedence सबसे कम है इन जो इस equation में मौझूद है इसमें सबसे कम है ठीक है तो यह हमने क्या पढ़ लिया यह हमने math expression जो थे न javascript के वो हमने complete कर लिया ठीक है math expression किस चीज को कहते है को बता पाएगा math expression पढ़ तो लिया हमने लेकिन math expression किस चीज को कह रहे हैं दोस ने कहा कि कोई भी operation perform हो रहा हो दो variable के साथ यह दो चीज प्लस माइनस हो रही हो तो उसको math expression करते हैं हाँ बाकी और कोई इनके बाद से कितने लोग agree करेंगे बाकी लोग यार यह math expression तो वो प्राइमरी क्लास की math वैत में होता है मतलब नाम तो सुना है math expression पहले लिए नहीं होता है अच्छा math expression जो है ना बता देता हूं कि क्या होता है math की जुबान में कोई भी बात लिखी भी होगी ना उसको math expression करते हैं ठीक है express का मतलब क्या होता है बताना ठीक है expression का मतलब क्या होता है कि कोई भी जो आपके दिल में बात थी वो आपने लिख दी ठीक है तो अगर Shakespeare लिखेगा अपनी बात तो वो English language में लिखेगा लेकिन अगर कोई mathematician अपनी बात लिखेगा तो वो math की जुबान में लिखेगा math की जुबान में कुछ वो plus minus में करके लिखेगा ठीक है जो math की formulas आप लोगोंने सुने होंगे कि यार math की formulas होता है जिससे equation solve हो जाती है ठीक है तो जो math का मैंने मैं जो आपको बता रहा हूं कि भाई यह ऐसे करोगे तो यह हो जाएगा तो जैसे English, English, sentence, math में होता है expression ठीक है कि math की जुबान में एक जुमला लिखा वह है जुमला लिखके मैं आपको दे दिया that is called math expression ठीक है ठीक है होता ने express your love कि आप बुलता ने express expression देते हैं आपना या कोई बात बोलता है तो भी आप expression, happy expression देते हैं कभी ठीक है तो वह एक body language है जो आप face expression देते है body language है ठीक है इसी तरह math expression math में लिखी भी बात है और अंग्रेजी में अगर आप कोई लिखेंगे तो उसको आप कहते है sentence ही है ठीक है उसको भी expression ही होता है by the way जो पतनी कौन सी English की class होती है पूरा session होता है तो वह sentence को अंग्रेजी में भी असल में तो उसको expression ही कहते है लेकिन वह बच्चों को नहीं बताते हैं बच्चों को तरह पता नहीं क्यों जितने भी हमारे स्कूलिंग जो साइंस में खास तौर पर बच्चों को बताने के लिए उन्हों अलग रूल बनाया है अलग मालवंजन तयार किया हुए लेकिन जब आप na si master's level पे जाते है तो उनी चीजों की डिफेंट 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 डिफिनेशन अलग जो आपको उस वक्त बताते हैं वह ला आपको चुना लगाया है असल डेफनेशन यह है इसकी पता नहीं क्यों इनोंने किया वह यह शुरू में बता दे वही सही वाला तो मैं भी शाहिद वह आसान असान करने के लिए शाहिद इस तरह करते हैं कि शुरू में ज़रा मोटी मोटी बात बताते हैं फिर एक्चुल रि आपस मजीद क्या है इसके अंदर ठीक है अच्छा इस ऑपरेटर जो हमने पढ़े अभी तक इसमें किसी का कोई क्वेश्टन तो नहीं है ऑपरेटर से मताले कोई सवाल तो नहीं है किसी का ठीक है आप हमारे पस ने कंडिशनल स्टेटमेंट से थरा कि इसको हम थोड़ा द तो अब कुछ आसाइमेंट की तर्तीब बनानी पड़े है मैं ताकि इस ऑपरेटर का आपका थोड़ा सा थोड़ी सी प्रैक्टिस आप कर सकें उसकी ठीक है तो इन्पुट आउटपुट लेना मैं आपको सिखाता हूं जावास्क्रपना कि वो कैसे होता है